Hello friends, welcome to Aaradhya RAS academy. Friends, हस्तकला से संबंधित वे प्रश्न हैं जो अभी तक राजस्थान में आयोजित विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं के अंदर जो प्रश्न पूछे गए हैं वो प्रश्न मैं आज आपके सामने लेके आया हूं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, पास में दिए गए बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि नए नए नोटिफिकेशन आपको मिल सके। यह वीडियो आगामी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। पहला प्रश्न है, समुद्र लहर नामक लहरिया का रंगा जाता है। देखो, समुद्र लहर नामक जो लहरिया का रंगा जाता है, यांत्रिकी डिग्री 2016 के अंदर पूछा गया था, तो इसका उत्तर हो जाएगा जयपुर। कहाँ पर? जयपुर। नेक्स्ट है, भरत सूफ हुरमजी आरी किससे संबंधित है? देखो, भरत सूफ हुरमजी आरी किससे संबंधित है, ये भी यांत्रिकी डिप्लोमा 2016 के अंदर पूछा गया था, तो इसका उत्तर हो जाएगा कढ़ाई व पेचवर्क। कढ़ाई व पेचवर्क से संबंधित क्या क्या है? भरत, सूफ, हुरमजी और आरी। नेक्स्ट है, राजस्थान का मोलेला गांव किस हस्तकला के लिए प्रसिद्ध है? तो किस हस्तकला के लिए है? टेराकोटा। किसके लिए? टेराकोटा। ग्राम सेवक 2016 के अंदर यह प्रश्न पूछा गया था। तो देखो, टेराकोटा होता क्या है? तो पक्की मिट्टी का उपयोग करके मूर्ति बनाने की कला को टेराकोटा कहा जाता है। और राजसमंद में नाथद्वारा के पास मोलेला गांव है, वो इसके लिए प्रसिद्ध है। चौथा प्रश्न है, चंदूजी का गुड़ा तथा बोडीगामा स्थान किसके लिए विख्यात है? कौन कौन से? चंदूजी का गुड़ा और बोडीगामा स्थान किसके लिए विख्यात है? तो तीर कमान के लिए। किसके लिए? तीर कमान के लिए। पांचवा प्रश्न देखो, निम्नलिखित में से कौन सा कथ स्थान दरी बनाने के केंद्र के रूप में प्रसिद्ध है? तो दरी बनाने के केंद्र के रूप में कौन प्रसिद्ध है? तो देखो, चार ऑप्शन आपके पास, टोंक, पुष्कर, जयपुर और उदयपुर। तो इसका उत्तर हो जाएगा टोंक। कौन सा? टोंक। आरपीएससी एलडीसी 2016 के अंदर यह प्रश्न पूछा गया था। तो देखो, दरी बनाने के जो प्रमुख केंद्र कौन कौन से हैं? जोधपुर, टांकला नागौर, टोंक, बाड़मेर, भीलवाड़ा, शाहपुरा, केकड़ी, जवाजा, अजमेर, मालपुरा, टोंक। नेक्स्ट है, नागौर का बू गांव किस लिए प्रसिद्ध हुआ करता था? देखो, नागौर का जो बू गांव है वो किस लिए प्रसिद्ध हुआ करता था? तो मिट्टी के खिलौने के लिए। मिट्टी के खिलौने के लिए जो नागौर का बू गांव है वो प्रसिद्ध हुआ करता था। नेक्स्ट है, सातवां प्रश्न, जिरोही भांकला गद्दा किस उद्योग के नाम है? तो देखो जिरोही भांकला गद्दा किस उद्योग के नाम है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जटपट्टी। क्या हो जाएगा? जटपट्टी के लिए जिरोही बांकला और गद्दा उद्योग के नाम से प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, कौन सा कूट सम्मिलित नहीं है? कौन सा कूट सम्मिलित नहीं है? तो देखो एक तरफ तो हस्तकला है और दूसरी तरफ है स्थान है। तो देखो दोस्तों इसमें दाबू प्रिंट है वो अकोला, लाख का काम लक्ष्मणगढ़ इंद्रगढ़ और अजरक प्रिंट बाड़मेर। तो इसमें एक है वो सम्मिलित नहीं है, मामा जी के घोड़े। मामा जी के घोड़े हैं वो कहाँ के प्रसिद्ध है? जालोर जिले के हरजी गांव के। कहाँ के? मामा जी घोड़े कहाँ के प्रसिद्ध है? जालोर जिले के हरजी गांव के। नेक्स्ट है, लहरिया स्त्रियों द्वारा किस मास में ओढ़ा जाता है? तो किस मास में ओढ़ा जाता है लहरियों स्त्री लहरिया स्त्रियों के द्वारा? तो इसका उत्तर हो जाएगा श्रावण मास में। श्रावण मास में यह ओढ़ा जाता है। नेक्स्ट है दसवां प्रश्न, मीनाकारी की कला राजस्थान में सर्वप्रथम किसके द्वारा लाई गई? तो किसके द्वारा लाई गई थी मीनाकारी की कला? तो इसका उत्तर हो जाएगा मानसिंह प्रथम। मानसिंह के प्रथम द्वारा मीनाकारी की कला राजस्थान में सर्वप्रथम लाई गई थी। नेक्स्ट है, जयपुर मीनाकारी का एक प्रसिद्ध स्थल है। इस कला को जानने का श्रेय किन को जाता है? तो किन को जाता है? मानसिंह को। नेक्स्ट है, दाबू प्रिंट के लिए प्रसिद्ध है। तो दाबू प्रिंट के लिए कौन सा गांव प्रसिद्ध है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आकोला गांव। कौन सा? आकोला गांव। और कहाँ है ये? चित्तौड़गढ़ के अंदर। नेक्स्ट है तेरहवां प्रश्न। देखो इन प्रश्नों को रट लेना, ये प्रश्न है बार बार में रिपीट हो रहे हैं दूसरे एग्जामों से। तेरहवां प्रश्न है राजस्थान जो, तेरहवां प्रश्न देखो, स्थान जो अपने मृदा शिल्प के लिए विख्यात है, वह स्थान जो अपने मृदा शिल्प के लिए विख्यात है, आर एस 2015 के अंदर पूछा गया था। तो इसका उत्तर हो जाएगा मोलेला। कौन सा? मोलेला। अगला देखो, मारवाड़ में दामनी क्या है? तो मारवाड़ के अंदर दामनी क्या है? ओढ़नी का एक प्रकार। ओढ़नी का एक प्रकार पटवारी प्री 2016 के अंदर पूछा गया था। पंद्रवा है, कठपुतलियों का निर्माण मुख्य रूप से होता है। तो पट कठपुतलियों का निर्माण कहाँ होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा उदयपुर। उदयपुर में कठपुतलियों का निर्माण होता है। सोलहवां क्वेश्चन है, पछेवड़ा है। तो पछेवड़ा क्या है? मोटी सूती साल। क्या है? मोटी सूती साल है पछेवड़ा।
सत्रहवा है, गलीचा निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। तो गलीचा निर्माण के लिए कौन सी जगह प्रसिद्ध है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जयपुर। असिस्टेंट एग्रीकल्चर ऑफिसर 2013 के अंदर पूछा गया था। नेक्स्ट है, हस्तकला का केंद्र है। तो हस्त उद्योग का केंद्र कौन सा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा सांगानेर। क्या हो जाएगा? सांगानेर है वो हस्त उद्योग का केंद्र है। उन्नीसवां प्रश्न देखो, हाथ से कागज निर्माण का कार्य कहाँ किया जाता है? हाथ से कागज निर्माण का कार्य कहाँ किया जाता है? तो सांगानेर के अंदर। सांगानेर कहाँ है? जयपुर के अंदर। बीसवां प्रश्न है, ऊंट की खाल पर सोने चांदी की कलात्मक अंकन कहलाता है। क्या कहलाता है? उस्ता कला। क्या कहलाता है? उस्ता कला। और उस्ता कला के जादूगर किसे कहते हैं? तो हिसामुद्दीन को उस्ता कला के जादूगर कहा जाता है। कृषि पर्यवेक्षक 2012 और आरएएस 2001 के अंदर यह पूछा गया था। नेक्स्ट है, राजस्थान में मूर्तिकला के लिए कौन सा शहर विख्यात है? तो मूर्तिकला के लिए जयपुर शहर है, यह विख्यात है। नेक्स्ट है, थेवा कला के लिए प्रसिद्ध परिवार कौन सा है? तो थेवा कला के लिए सोनी परिवार प्रसिद्ध है। राजस्थान पीएसआई परीक्षा 2010 के अंदर पूछा गया था। ये प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए इस प्रश्न को बिल्कुल अच्छी तरीके से याद कर लेना। तेईसवां प्रश्न है, राजस्थान में बलू पाटरी का सर्वाधिक विकास किसके शासनकाल में हुआ? तो किसके शासनकाल में हुआ? राम सिंह के शासनकाल में। किसके? राम सिंह के शासनकाल के अंदर जो बलू पाटरी का सर्वाधिक विकसित हुआ। और इस कला को देश विदेश में पहचानने का, पहचान दिलाने का श्रेय किसको जाता है? श्री कृपाल सिंह शेखावत को। नेक्स्ट प्रश्न है, मोठड़ा वेशभूषा क्या है? मोठड़ा वेशभूषा के कौन से प्रकार के अंदर अंतर्गत आता है? तो देखो, मोठड़ा वेशभूषा के कौन से प्रकार के अंदर अंतर्गत आता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ओढ़नी के अंदर। किसके अंदर? ओढ़नी के अंदर। पच्चीसवां प्रश्न है, नमदे बनाने के लिए कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो नमदे बनाने के लिए जो बीकानेर का जिला है वो प्रसिद्ध है। नमदे है वो ऊनी कपड़े से बनी मोटी एवं आकर्षण बिछापन है। छब्बीसवां प्रश्न देखो, सांगानेर जयपुर विशेष रूप से प्रसिद्ध है। तो किस लिए प्रसिद्ध है सांगानेर जयपुर? तो इसका उत्तर हो जाएगा हस्तनिर्मित कागज। हस्तनिर्मित कागज। देखो, ग्राम सेवक 2008 के अंदर पूछा है, फिर उसके बाद में एलडीसी 2011 के अंदर पूछा गया है। सत्ताईसवां प्रश्न है, हस्तशिल्प कागज राष्ट्रीय संस्थान की स्थापना की गई, तो कहाँ की गई? सांगानेर के अंदर। कहाँ पर की गई? सांगानेर के अंदर। देखो प्रश्न है वो घुमा घुमा के दे रहा है, उल्टे सुल्टे करके। अट्ठाईसवां प्रश्न देखो, राजस्थान में लेटा, मांगरोल एवं सालावास जाने जाते हैं। तो किस लिए जाने जाते हैं लेटा, मांगरोल और सालावास? तो कपड़ों की मदों की बुनाई के लिए, जो कपड़े हैं उनके मदों की बुनाई के लिए ये प्रसिद्ध है। अगला देखो, अजरक प्रिंट का संबंध है। तो अजरक प्रिंट का संबंध किससे है? बाड़मेर से। अजरक प्रिंट और मलीर प्रिंट है वो बाड़मेर में रंगाई छपाई की परंपरागत विधियां हैं। नेक्स्ट है तीसवा प्रश्न, प्रसिद्ध मीनाकारी थेवा कला का संबंध है तो किससे है? प्रतापगढ़ से। देखो ये प्रश्न है थेवा कला से संबंधित, आर एस उन्नीस सौ छियानवे, पुलिस दो हज़ार एक, ग्यारह ई ओ दो हज़ार आठ और पटवार दो हज़ार ग्यारह के अंदर पूछा गया है। इकतीसवां प्रश्न है, राजस्थान के किस क्षेत्र के महाराजाओं ने ब्लू पॉटरी का श्रेय दिया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जयपुर। ब्लू पॉटरी कहाँ की है? जयपुर की। बत्तीसवां प्रश्न है, राजस्थान की प्रसिद्ध ब्लू पॉटरी की दस्तकारी का उद्भव कहाँ से हुआ है? तो कहाँ से हुआ है ब्लू पॉटरी का उद्भव? तो इसका उत्तर हो जाएगा पर्सिया ईरान से। पर्सिया ईरान से। आर एस दो हज़ार तीन के अंदर ये पूछा गया था। तैंतीसवां प्रश्न है, संगमरमर की मूर्तियां राजस्थान में कहाँ बनती है? तो कहाँ बनती है? जयपुर के अंदर। जयपुर के अंदर संगमरमर की मूर्तियां बनती है। अगला देखो चौंतीसवां प्रश्न है, राजस्थान में कहाँ पर मीनाकारी गहने बनाए जाते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा जयपुर। क्या हो जाएगा? जयपुर। सोने चांदी के आभूषणों पर चित्रकारी करने, रंग भरने की कला को मीनाकारी कहते हैं। नेक्स्ट है, ताराबाद की ओढ़नी का पहनावा किस समुदाय की महिलाओं में प्रचलित है? तो ताराबाद की ओढ़नी है, ताराबाद की ओढ़नी किस समुदाय की महिलाएं पहनती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आदिवासी। क्या हो जाएगा? आदिवासी महिलाएं द्वारा। छत्तीसवां प्रश्न है, महिलाओं की ओढ़नी पोमचा का रंग कैसा होता है? महिलाओं की ओढ़नी पोमचा का रंग कैसा होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा पीला। कैसा? पीला। अड़तीसवां प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा चांदी पात्र कहाँ रखा हुआ है? तो कहाँ पर रखा हुआ है? सिटी पैलेस जयपुर के अंदर विश्व का सबसे बड़ा चांदी पात्र रखा गया है। सैंतीसवां है, राजस्थान का कौन सा स्थान बेल बूटों की छपाई की परंपरागत कला के लिए जाना जाता है? तो बेल बूटों की छपाई की परंपरागत कला के लिए कौन सा जाना जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा बगरू। बगरू कहाँ पर है? जयपुर के अंदर। नेक्स्ट है, देखो बगरू के अंदर जो क्या होता है, पशु पक्षियों के काले एवं लाल रंग के चित्रांकन किए जाते हैं, इसलिए प्रसिद्ध है।
उनचालीसवां प्रश्न है, लप्पा लप्पी किरण एवं बांकड़ी यह सब है। तो क्या है लप्पा लप्पी किरण और बांकड़ी? तो इसका उत्तर हो जाएगा गोटे के भिन्न प्रकार। क्या है? गोटे के भिन्न प्रकार। नेक्स्ट है बिनोटा है। तो बिनोटा क्या है? दूल्हा दुल्हन की विवाह की जूतियाँ। दूल्हा दुल्हन की विवाह की जूतियाँ। इकतालीसवां प्रश्न है, उदशाही अमरशाही उदयशाही है ये, ठीक है, उदयशाही अमरशाही विजयशाही और शाहजहानी ये सब है। तो देखो उदयशाही अमरशाही विजयशाही और शाहजहानी ये सब क्या है? तो राजस्थानी पगड़ियों की शैलियाँ। क्या है? राजस्थानी पगड़ियों की शैलियाँ। बयालीसवां प्रश्न है, राजस्थान में पोमचा कहते हैं। तो पोमचा किसे कहते हैं? महिलाओं की ओढ़नी विशेष को पोमचा कहते हैं। तो आपने गाना तो सुना ही होगा, पीलो ओढ़ पोमचो ल्यायो। तो ये पोमचा है, ये महिलाओं की ओढ़नी के लिए प्रसिद्ध है। तियालीसवां है, उदयपुर से तेरह किलोमीटर दूर। क्या है? उदयपुर से तेरह किलोमीटर दूर हस्तशिल्पियों को प्रोत्साहन देने के उद्देश्य से किसकी स्थापना की गई? तो इसका उत्तर हो जाएगा शिल्पग्राम। क्या हो जाएगा? शिल्पग्राम। आरपीएससी थर्ड ग्रेड 2007 के अंदर ये प्रश्न पूछा गया है। चौवालीसवां प्रश्न है, जाजम छपाई का संबंध है। तो जाजम छपाई का संबंध क्या है? आकोला चित्तौड़गढ़। क्या है? आकोला चित्तौड़गढ़। पैंतालीसवां प्रश्न देखो, राजस्थान में हाथी दांत का काम होता है। राजस्थान में हाथी दांत का काम कहाँ होता है? जयपुर, मेड़ता और उदयपुर में। कांस्टेबल 2003 के अंदर ये प्रश्न पूछा गया था। अब देखो छियालीसवां प्रश्न है, राजस्थान में बलू पाटरी का प्रमुख केंद्र है। तो कौन सा है? जयपुर। कौन सा है बलू पाटरी का प्रमुख केंद्र? जयपुर। सैंतालीसवां प्रश्न है, कृपाल सिंह शेखावत का संबंध किस कला से है? तो बलू पाटरी से कृपाल सिंह शेखावत का संबंध है। अड़तालीसवां प्रश्न देखो, थेवा कला का तात्पर्य है। तो थेवा कला किस लिए प्रसिद्ध है? कांच पर हरे रंग की मीनाकारी के लिए प्रसिद्ध है और इसका तात्पर्य भी यही है। उनचासवां प्रश्न है, बलू पाटरी का तात्पर्य है। तो बलू पाटरी है वो चीनी मिट्टी पर चित्रांकन किया जाता है और बलू पाटरी कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की। पचासवां प्रश्न देखो, राजस्थान में मिट्टी की मूर्तियां बनाने की हस्तकला का मुख्य केंद्र है। तो मिट्टी की मूर्तियां बनाने के लिए कौन सा प्रसिद्ध है मुख्य केंद्र? तो इसका उत्तर हो जाएगा मोलेला राजसमंद। कहाँ पर? मोलेला राजसमंद में।
इक्यावनवा प्रश्न है, देखो नाम याद रखना, सरदार कुदरत सिंह। क्या हो जाएगा? सरदार कुदरत सिंह का संबंध किस कला से है? तो इसका उत्तर हो जाएगा थेवा कला से सरदार कुदरत सिंह का संबंध है। दोस्तों बीएड दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर ये पूछा गया था, बीएड उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर सरदार कुदरत सिंह का संबंध किससे है? थेवा कला से। तो दोस्तों आज के अपने हस्तकला से संबंधित प्रश्न कंप्लीट हो गए। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। जय हिंद, जय भारत।